हर हर महादेव, आपका sanjeev travel vlog में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटे दबा दें और जो लाल वाला बटन है दोस्तों उसे ज़रूर दबा दें और हमारी वीडियो पूरी देखें, जिससे कि आपको हमारी जो हम आप जानकारी देने वाले हैं वो आपको पूरी पता लग सके। हम बात करने वाले हैं हम शिव खोड़ी कैसे जाएं और शिव खोड़ी हम कैसे जाएं और शिव खोड़ी में है क्या और किसकी कथा है ये शिव खोड़ी। शिव खोड़ी के बारे में बहुत से भक्तों को नहीं पता शिव खोड़ी होती क्या और शिव खोड़ी गुफा कौन से देवता की है हमारी शिव खोड़ी। अगर अगर आप माता वैष्णो देवी की यात्रा पर जा रहे हैं तो एक बार शिव खो शिव खोड़ी की यात्रा भी जरूर करें, क्योंकि ज़्यादातर श्रद्धालु माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए जम्मू कटरा पहुंचते हैं, लेकिन उनमें से बहुत कम ही श्रद्धालु शिव खोड़ी की यात्रा पर जाते हैं। तो अगर आप अपनी फैमिली के साथ कटरा से शिव खोड़ी जाना चाहते हैं तो आप आप शिव खोड़ी जा सकते हैं। तो सबसे अच्छा विकल्प जो मैं बता रहा हूँ आपको, अगर आप पाँच सीटर टैक्सी लगभग दो हज़ार रुपये में और नौ सीटर टैक्सी जो आपकी छब्बीस सौ रुपये में बुक हो जाती है, जो सुबह आपको कटरा से रनसू गांव तक लेकर जाती है, क्योंकि रनसू गांव से ही आपको पैदल या फिर घोड़ी पालकी अपनी यात्रा करनी होगी। जैसे ही आप अपनी यात्रा पूरी करके वापस आते हैं तो आप टैक्सी वाला आपको कटरा में ही ड्रॉप कर देगा। वो तो मैंने बताया आपको हम कट, हम कटरा से या वैष्णो देवी से हम शिव खोड़ी कैसे करें। हम जैसे ही हम शिव खोड़ी पहुंच जाएं, हम शिव खोड़ी नहीं पहुंचे, हम शिव खोड़ी से थोड़ा सा पहले रणसू गांव में पहुंचने के बाद आपको थोड़ा सा ही पैदल चलना पड़ेगा, क्योंकि जो शिव खोड़ी है, जो आपको शिव खोड़ी गुफा है, वो आपका रणसू गांव में है। आपको जब वैष्णो देवी से आपका टैक्सी वाला या बस वाला जो भी आपको रणसू गांव में छोड़ेगा, वहाँ से एक किलोमीटर है, आपको एक किलोमीटर पैदल चलने के बाद में आप शिव खोड़ी की मेन गेट पे पहुंचोगे। आपको एक शिवम द्वार देखने को मिलेगा। यही वही द्वार है जहां शिव खोड़ी की यात्रा शुरू होती है। यहाँ पर भी आपके पास यात्रा करने के लिए दो ऑप्शन हैं। पहला तो यह आप चार किलोमीटर इसे ट्रैक को पैदल चलकर पूरा कर लें, और दूसरा ऑप्शन है आप या फिर घोड़ा, खच्चर या फिर पालकी से आप कर सकते हैं, क्योंकि पैदल यात्रा ज़्यादा नहीं है, चार किलोमीटर की है। आप शिव खोड़ी चार किलोमीटर पैदल भी जा सकते हैं। और मेरा मानना है कि अगर आप बढ़िया हो और स्वस्थ हो तो आप शिव खोड़ी पैदल यात्रा ही करें। और अगर आप आप बड़े बूढ़े हो या फिर आपकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है तो आप पालकी या फिर आप घोड़े से भी अपनी यात्रा पूरी कर सकते हो।
अब हम बात करने वाले हैं, ज़्यादातर श्रद्धालु इस यात्रा को पैदल ही चलकर पूरा करते हैं, क्योंकि इस ट्रैक ज़्यादा बड़ा नहीं है। चार किलोमीटर इस ट्रैक को शिव भक्त हर हर महादेव का नारा लगाते हुए पूरा कर लेते हैं। इस पूरे ट्रैक ट्रैक को आपको आराम करने के लिए जगह जगह काफ़ी सीट मिल जाएंगी। वहीं आपको बाथरूम और स्नान करने के लिए व्यवस्था रास्ता में मिल जाएगी। बाकी कुछ खाने पीने की दुकानें भी मिल जाएंगी, जहां आपको चाय, cold drink, Maggi, juice, fruit, lassi आप ले सकते हैं, जो आपका मन करे तो। इसे पूरे ट्रैक में आपको बीच बीच में दो मंदिर देखने को मिलेंगे। आप वहाँ मंदिर में दो, आप दो मंदिर देखने को मिलेंगे। आप वहाँ दर्शन करना चाहो आप दर्शन कर सकते हो, या पहले आप शिव खोड़ी के दर्शन करें, बाद में दर्शन कर सकते हो। यात्रा में ज़्यादा थकावट भी नहीं होगी, लेकिन आपको स्वस्थ ठीक है तो आप शिव खोड़ी इस यात्रा को दो घंटे में पूरा आराम से कर लेंगे, क्योंकि शिव खोड़ी चार किलोमीटर यात्रा है, आप में इसमें दिक्कत नहीं होगी। और शिव खोड़ी बहुत लोग कम जानते हैं शिव खोड़ी, और जो लोग जान, जानते हैं वो शिव खोड़ी जो अगर वैष्णो देवी आ रहे हैं या अमरनाथ यात्रा करने आ रहे हैं वो शिव खोड़ी जरूर जाते हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूँ शिव खोड़ी की कहानी क्या है और गुफा क्यों पड़ी। हमारा पौराणिक कथा अनुसार हिंदू धर्म में ऐसा वर्णन किया गया है कि भस्मासुर ने भगवान शिव के कठोर तपस्या करके भगवान शिव को प्रसन्न किया और वरदान में उनसे अपनी इच्छा अनुसार ऐसा वर मांगा जिसके सर पर हाथ रख दें वो ही भस्म हो जाए। भगवान शिव ने भस्म भस्मासुर को कहा कि मेरे इस वरदान का तुम लो, लोग पर अत्याचार मत करना, लेकिन भस्मासुर ने लोगों पर अत्याचार करने शुरू कर दिए और सबको भस्म कर, करने लगा। पार्वती पर इतना अत्याचार देखकर भगवान शिव भस्मासुर को समझाने के लिए आगे आए, लेकिन भस्मासुर भगवान शिव को ही भस्म करने के लिए उनके पीछे दौड़ पड़ा। तब जाकर भगवान शिव ने भस्मासुर से बचने के लिए अपने पूरे परिवार के साथ और अपने तैंतीस करोड़ देवी देवताओं के साथ इस गुफा में शिव खोड़ी में विराजमान हुए, जब तक भस्मासुर का अंत नहीं हुआ। और आपको इसमें चार फीट लंबी शिवलिंग और तैंतीस करोड़ देवी देवताओं के शिव आपके जो भी हैं वो आपको अंदर मिलेंगे। आप जाएं और एक बार दर्शन जरूर करें। जो आपको मैंने यात्रा बताई है, आपको मैंने कटरा से वैष्णो देवी से यहाँ तक की बताई है। आप आ जाएं और इसमें कोई ज़्यादा खर्चा नहीं होगा। और जो आपको जो खर्चा मैं आपको बताने वाला हूँ, मुश्किल से मुश्किल से आपको बस दो सौ या तीन सौ रुपया आपको लेगा बस वाला, या फिर आपका अगर टैक्सी करना चाहो आप टैक्सी वाला आप आ सकते हो। और वो आपके ऊपर है कि आप खच्चर घोड़ा से जाओ या पालके से जाओ, वो आपका अलग खर्चा है। अगर आप वैष्णो देवी आ रहे हो तो आप शिव खोड़ी की यात्रा एक बार ज़रूर करें, क्योंकि शिव खोड़ी की यात्रा करने में आपको जो आपकी मनोकामना है वो आपकी पूरी ज़रूर होंगी। हर हर महादेव।